वहाँ दिक्कत हो रहा था उनको। तो दिक्कत को दूर किए हैं, bihar की सेवा में लगेंगे फिर से। जो कुछ होता है अच्छा ही होता है और सब सब राम की इच्छा है, सब बाकी कोई माने नहीं रखता।
इस वक्त हमारे साथ बात करने के लिए bjp सांसद Rajiv Pratap Rudy हैं। सर, कैसे देख रहे हैं nitish kumar फिर से एक बार एनडीए में आ
बहुत अच्छा दिख रहा है, मौसम मौसम भी अच्छा है, बहुत अच्छा दिख रहा है।
हाँ, आखिर क्या वजह हुई जो उनको आना पड़ा फिर से?
bihar के अच्छे के लिए जो कुछ होता है अच्छा ही होता है और सब सब राम की इच्छा है, सब बाकी कोई माने नहीं रखता।
क्या असहज महसूस कर रहे थे महागठबंधन में?
वो तो उन्होंने बताया है ना, कुछ उन्होंने बताया है कि वहाँ दिक्कत हो रहा था उनको, तो दिक्कत को दूर किए हैं, bihar की सेवा में लगेंगे फिर से।
अच्छा, लगातार जिस तरह से कार्य कर रहे थे महागठबंधन में, फिर भी
मतलब वो तो बता ही रहे थे कि उनको वहाँ बहुत तकलीफ था,
अब bihar के न्यू मुख्यमंत्री कौन होंगे सर?
तो तय हो गया है, तो उसमें कहाँ दिक्कत है।
तो आपने सुना bjp से सांसद Rajiv Pratap Rudy ने साफ कर दिया कि वहां उनको दिक्कत आ रही थी, दिक्कत हो रही थी, सरकार ठीक से नहीं चल रहा था और कुछ तो वजह थी। साफ कहा मुख्यमंत्री nitish kumar ने कि हम वहां असहज महसूस कर रहे थे और हमें ऐसा लग रहा था कि जो हम बोलना चाहते थे वो भी बात हम नहीं बोलते थे। लेकिन ये सभी चीज़ों का Rajiv Pratap Rudy भाजपा के वरिष्ठ नेता हैं और सांसद भी हैं, उन्होंने स्वागत किया है और कह दिया है कि एनडीए की सरकार बनेगी, स्वागत है और बहुत अच्छा काम किया है nitish kumar, श्रेय दे रहे हैं, thank you दे रहे हैं, धन्यवाद दे रहे हैं भाजपा वाले और स्वागत भी कर रहे हैं। लेकिन जब हम कार्यकर्ताओं से बात किए तो nitish kumar को अभी भी उन लोग पलटू राम बता रहे हैं, nitish kumar को अभी भी उन लोग पलटू राम बता रहे हैं। लेकिन क्या लगता है कि भाजपा वाले स्वागत भी कर रहे हैं और बेइज्जती भी कर रहे हैं, तो आखिर nitish kumar को कैसा महसूस करना चाहिए, ये तो सवाल है। आप अपनी प्रतिक्रिया नीचे कमेंट बॉक्स में दें। लेकिन साहब Rajiv Pratap Rudy ने कहा है कि nitish kumar वहां असहज महसूस कर रहे थे। आप देखा किस तरह से Rajiv Pratap Rudy ने कह दिया है कि एनडीए में उनका स्वागत है और फिर से bihar में एक अच्छी सरकार बनेगी। लेकिन जो तमाम बातों को लेकर के अटकलें हैं वो तेज हो गई थी और आपने देखा कि Rajiv Pratap Rudy ने साफ कहा है कि nitish kumar महागठबंधन में असहज महसूस कर रहे थे। आज ही सुबह सुबह nitish kumar राजभवन गए और अपना इस्तीफा सौंपा। इस्तीफा सौंपने के बाद जितना भड़स था पहले महागठबंधन के खिलाफ बोलने की क्षमता थी, इच्छा थी, वो सारी बात nitish kumar ने राजभवन से निकलते ही कह दिया। बहरहाल देखने वाली बात यह होगी कि आने वाले समय में किसकी सत्ता आएगी। उधर मांझी भी सस्पेंस में है, मांझी क्या महागठबंधन में जा सकते हैं या फिर एनडीए में ही रहेंगे? अपनी प्रतिक्रिया नीचे कमेंट बॉक्स में दें, फेसबुक पे देख रहे वीडियो को शेयर कर ले, यूट्यूब पे देख रहे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।